नमस्कार, Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल में आपका स्वागत है। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज दिनांक 15 अप्रैल 2023 है और दिन है शनिवार। तो सिंह राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर आ रहा है और कहाँ इनको सावधानी बरतनी है, संपूर्ण विषय की विस्तृत चर्चा करेंगे। वीडियो को आखिर तक देखें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है, चैनल पे पहली बार आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो आज वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि है, पूरे दिन रहेगी, फिर बाद में लग जाएगी एकादशी। चंद्रमा आज रहेंगे मकर राशि में, जो कि सिंह राशि वालों के पड़ता है सिक्स हाउस के अंदर। रोग, ऋण और शत्रु के घर में आपके चंद्रमा रहेंगे करीब करीब six forty five P M तक, शाम को करीब करीब पौने सात बजे तक रहेंगे। उसके बाद ये आ जाएंगे आपके सप्तम घर में। तो आज का दिन कैसा रहेगा उससे पहले चर्चा करें आज के शुभ समय की। आज का शुभ समय एक तो सुबह सुबह ही मिल रहा है सिक्स ओ क्लॉक से लेके सेवन थर्टी तक। इस समय कोई नया कार्य शुरू कर सकते हैं इतनी जल्दी अगर करना चाहें तो, नहीं तो बाद में आपको दोपहर में मिल रहा है अभिजीत मुहूर्त, जो कि अच्छा समय रहता है। अभिजीत में किए गए कार्य अधिकांश सफल होते हैं और उसमें कोई दिक्कत परेशानी भी नहीं आती है। आज 11:35 से लेके 12:30 तक का समय अभिजीत मुहूर्त का है। इस समय आप कोई भी मीटिंग कर सकते हैं, नया व्यापार स्टार्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, या कोई भी नया कार्य, शुभ कार्य इस टाइम में कर सकते हैं। साथ ही हमको राहु काल का भी ध्यान रखना चाहिए। राहु काल में कोई भी शुभ और नया कार्य हमको नहीं करना चाहिए। आज सैटरडे का राहु काल है नाइन ओ क्लॉक से लेके टेन थर्टी तक। तो नाइन ओ क्लॉक से टेन थर्टी तक के समय को टाल करके फिर आप कार्य करें। यात्रा करना चाहते हैं तो यात्रा वैसे तो आज आपके लिए फेवरेबल नहीं है, फिर भी यात्रा करना चाहते हैं तो आज बता दूं, यात्रा में आपके ईस्ट की दिशा में दिशाशूल लग रहा है। तो ईस्ट की दिशा की यात्रा करने से पहले कुछ कदम वेस्ट में चढ़े, पश्चिम दिशा में, और फिर आप पूर्व दिशा में जा सकते हैं। साथ ही दिशाशूल का परिहार यह है कि आज आप उड़द खा के भी अपनी यात्रा शुरू कर सकते हैं। वैसे आज आप यात्रा टाल दें तो श्रेष्ठ आपके लिए रहेगा। अब बात करते हैं सिंह राशि वालों के ग्रह गोचर के हिसाब से इनका दिन कैसा बीतेगा। आज आपके सिक्स हाउस में चंद्रा चंद्रमा चल रहे हैं, जो करीब करीब पूरे दिन रहेंगे, शाम तक रहेंगे। तो आज आपको बहुत ही सावधानी से समय व्यतीत करना है। विशेष करके वाहन चलाते समय आपको बहुत ही सावधानी रखनी है, क्योंकि वाहन से आपको कोई चोट लग सकती है, दुर्घटना हो सकती है, यानी कि चोट चपेट का आज डर है, या फिर आपके वाहन के ऊपर आपका कुछ खर्चा हो सकता है। तो वाहन चलाते समय बहुत ही सतर्क सावधान रह के कार्य करें। साथ ही अपने स्वास्थ्य का भी आज आपको ध्यान रखना है, क्योंकि सिक्स हाउस में चंद्रमा होता है, वो स्वास्थ्य को भी नियंत्रण खराब करता है। तो खान पान पे आप नियंत्रण रखें।
आज किसी को भी धन आप उधार न दें, क्योंकि जिसको भी धन आप उधार देंगे उसमें बाद में बहुत ही शत्रुता आ जाएगी और आपके लिए परेशानी का कारण बन जाएगा। धन तो आएगा नहीं बल्कि और ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएटिंग मैटर बन जाएगा। तो आज आप धन का लेन देन करते समय बहुत ही सावधानी रखें। अच्छा तो ये होगा कि आप धन न तो उधार दें न ही उधार लें। अगर बैंकों से या किसी भी प्राइवेट बैंक से आप कर्ज लेने की सोच रहे हैं तो आज आप कर्ज बिल्कुल न लें, क्योंकि धन का लेना और देना दोनों ही दृष्टि से सिक्स हाउस का चंद्रमा श्रेष्ठ नहीं रहता है। कर्ज के दल कर्ज के दलदल में फंसने वाले लोग वही होते हैं जो छठे चंद्रमा के अंदर कर्ज ले लेते हैं। तो आप चंद आप आज कर्ज न लें, चुकाने में आपको बहुत ही परेशानी आएगी। तो धन का लेन देन बहुत ही सतर्कता से करना है। कार्यस्थल की बात करें, जो लोग नौकरी पेशे आए हैं तो उनको वहाँ पे अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करनी चाहिए ईमानदारी से, और वो आज बिजी भी रहेंगे। कार्यस्थल पर भी सावधानी से करें, क्योंकि आपके खिलाफ कुछ न कुछ कानाफूसी हो सकती है या वहाँ पे कुछ ऐसी राजनीतिक स्थिति वाला माहौल हो, कुछ न कुछ पॉलिटिक्स चल रही हो, तो आप उन सबसे दूर रहते हुए अपने काम से काम रखें, आपका दिन श्रेष्ठता की ओर चला जाएगा। आप किसी भी तरह की गॉसिप का हिस्सा न बने और न ही गॉसिप करने की <coughs> करके अपना टाइम वेस्ट करें। शांति से अपना टाइम व्यतीत करें। इधर उधर की बातें न करें, किसी की बात इधर, इधर की बात उधर, ये भी बिल्कुल <coughs> माफ़ कीजिए, ये भी आप बिल्कुल न करें। थोड़ा सा संघर्ष भरा दिन रहेगा, परंतु आप सभी प्रॉब्लम को जी आखिर तक सही कर लेंगे, क्योंकि ये चंद्रमा जा रहे हैं सप्तम घर में शाम तक, तो ठीक हो जाएगा सब कुछ शाम तक। व्यापार भी आपका अच्छा चलेगा। व्यापार में कोई आपका कॉम्पिटिटर है तो आप उसको पछाड़ सकते हैं, क्योंकि शत्रुओं पे आप हारी होंगे, हावी होंगे। <clears throat> धन उधार न दें, व्यापारी हैं वो भी धन उधार न दें। अब बात करते हैं जीवन साथी की, तो जीवन साथी से आपके संबंध मधुर बने हुए रहेंगे। वाणी पे आपको संयम रखना है। लव एंड रिलेशनशिप वालों की बात करें तो वहाँ पे भी आपको अपने संबंधों को बेहतर बनाने की दिशा में कार्य करना चाहिए, वैसे कोई प्रॉब्लम है नहीं। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य में पेट जन्य विकार हो सकते हैं, पेट में जलन, गैस, एसिडिटी हो सकती है या फिर शुगर की प्रॉब्लम हो सकती है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मेहनत भरा है, परंतु मेहनत से ही सफलता प्राप्त होती हुई दिख रही है। कुल मिला के दिन आप आपका बेहतरी की ओर शाम को हो जाएगा। सफ़ेद रंग आज के आज आपके लिए शुभ रहेगा और दो का अंक भी आपके लिए शुभ है। कैसा लगा आपको वीडियो? वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आयु, आरोग्य और ऐश्वर्य की आपके वृद्धि होती रहे, इसी शुभकामना के साथ नमस्कार।